Hello everyone, I am advocate Sapna Kaushik और आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि क्या अगर कोई व्यक्ति पॉर्न वीडियोस देखता है तो उसको इसके लिए सज़ा हो सकती है और अगर हो सकती है तो कितनी सज़ा हो सकती है। रिसेंटली एक वीडियो वायरल हुआ था कुल्हड़ कपल का, जिसको लोगों ने बहुत शेयर किया, अपने फ़ोन में दूसरों को भी दिखाया और उसके ऊपर क्या कोई सज़ा होगी। आज हम यही सब डिटेल में डिस्कस करेंगे कि भारत में पोर्नोग्राफी को लेकर क्या कानून है, मोबाइल फ़ोन में पॉर्न वीडियो रखने या दूसरों से शेयर करने पर क्या सज़ा हो सकती है। रिसेंटली केरल high court ने भी इसको लेकर एक बहुत ही अच्छा जजमेंट दिया। केरल high court की ज, के जस्टिस पीवी कृष्णन की बेंच ने फैसला दिया और कहा कि पोर्नोग्राफी सदियों से हमारे देश में प्रचलित है और आज के दौर में जो कि डिजिटल युग है, इसमें और ज़्यादा इजी हो गई है। बच्चों और बड़ों सबके पास एक्सेस है, वो कभी भी पॉर्न वीडियोस देख सकते हैं। तो सवाल ये है कि अगर कोई अपने निजी समय में दूसरों को दिखाए बगैर पॉर्न वीडियो देख रहा है तो क्या वो अपराध है या नहीं। अदालत ने इसी को क्लियर करते हुए कहा कि हम इसे अपराध के दायरे में नहीं ला सकते क्योंकि ये किसी भी व्यक्ति की निजी पसंद हो सकती है और इसमें दखल करना उसकी निजता में यानी कि प्राइवेसी में घुसपैठ करने के बराबर होगा। तो ये आईपीसी के सेक्शन 292 के तहत अपराध नहीं है, लेकिन अगर वो व्यक्ति किसी दूसरे को अश्लील फोटो या वीडियो दिखाता है या उसे सार्वजनिक रूप से दिखाने की कोशिश करता है तो फिर ये सेक्शन 292 के तहत अपराध होगा। पोर्नोग्राफी या अश्लीलता को लेकर इंडियन पीनल कोड यानी कि आईपीसी में सजा का प्रावधान है। आईपीसी के सेक्शन 292 और 293 में इसके लिए सजा बताई गई है। सेक्शन 292 के तहत अगर कोई व्यक्ति अश्लील वस्तुओं को बेचता है, बांटता है, प्रदर्शित करता है या प्रसारित करने की कोशिश करता है तो ये अपराध है और ऐसा करने पर पहली बार पकड़े जाने पर दो साल की जेल और दो हज़ार रुपये का जुर्माना लग सकता है। वहीं कोई अगर फिर से पकड़ा जाता है तो उसे पाँच साल तक की जेल और पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया जा सकता है। जबकि सेक्शन 293 में अगर कोई 20 साल से कम उम्र के व्यक्ति को कोई भी पॉर्न वीडियो दिखाता है या बेचता है या किराए पर देता है या डिस्ट्रीब्यूट करता है तो ऐसा करने पर पहली बार दोषी पाए जाने पर तीन साल तक की जेल और दो हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया जा सकता है। अगर दोबारा से पकड़ा जाता है तो उसे सात साल तक की जेल हो सकती है और पाँच हज़ार रुपये का फाइन भी लग सकता है। हमारे देश में प्राइवेट में पॉर्न देखने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर कोई अश्लील वीडियो या फोटो देखता है, डाउनलोड करता है और उसे वायरल करता है तो ये एक ऑफेंस है, एक अपराध है और ऐसा करने पर आईटी एक्ट के सेक्शन 67, 67 ए और 67 बी के तहत जेल भी हो सकती है या जुर्माना या फिर दोनों हो सकता है।
सेक्शन 67 कहता है कि अगर कोई भी व्यक्ति आपत्तिजनक कंटेंट देखता है, डाउनलोड करता है या वायरल करता है तो ऐसा करने पर पहली बार में तीन साल की जेल हो सकती है या पाँच लाख रुपए का जुर्माना लगाया जा सकता है। और अगर दोबारा पकड़ा जाता है तो पाँच साल की जेल और दस लाख रुपए का जुर्माना हो सकता है। वहीं सेक्शन 67 ए में मोबाइल में पॉर्न कंटेंट रखने और वायरल करने पर पहली बार अगर कोई पकड़ा गया तो पाँच साल की जेल हो जाएगी और दस लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया जा सकता है। या और दूसरी बार अगर फिर से पकड़ा जाता है तो सात साल की जेल और दस लाख रुपए का फाइन लग सकता है। वहीं सेक्शन 67 कहता है कि अगर किसी के मोबाइल में चाइल्ड पोर्नोग्राफी यानी कि बच्चों से रिलेटेड पॉर्न वीडियोस हैं जिनमें बच्चों को यूज़ किया गया है, तो ऐसे वीडियो या फोटो मिलने पर पहली बार अगर कोई पकड़ा गया तो पाँच साल की जेल और दस लाख रुपए का जुर्माना लग जाएगा। और दस दोबारा से पकड़ा गया तो फिर वो सज़ा बढ़कर सात साल और जुर्माना दस लाख हो जाएगा। इसके अलावा पॉक्सो एक्ट में चाइल्ड पोर्नोग्राफी को लेकर बहुत ही सख्त सजा का प्रावधान है। इस एक्ट के सेक्शन 14 में ये प्रोविज़न है कि अगर कोई व्यक्ति बच्चों या बच्चों के अश्लील कंटेंट के लिए इस्तेमाल करता है तो उसे उम्र कैद की सज़ा भी हो सकती है और उसके ऊपर जुर्माना भी लगाया जाएगा। वहीं पॉक्सो एक्ट के सेक्शन 15 में ये कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति चाइल्ड पोर्नोग्राफी से जुड़ा कंटेंट अपने पास रखता है, यानी कि अगर पर्सनली भी बच्चों से रिलेटेड कोई पोर्नोग्राफी देख रहे हैं तो उसे तीन साल तक की जेल हो सकती है या उसके ऊपर जुर्माना भी लगाया जा सकता है। तो ये थे कानून पोर्नोग्राफी से जुड़े। अगर आप कोई पॉर्न वीडियो देखते हैं या आपका कोई दोस्त देखता है या आपके आसपास कोई ऐसा कर रहा है तो आप सतर्क हो जाएं कि आप अकेले में तो देख सकते हैं, लेकिन अगर आप पब्लिक प्लेस पर हैं वहाँ पर ऐसी वीडियोस देखते हुए पाए जाते हैं या किसी को दिखाने की कोशिश करते हैं या किसी को पॉर्न वीडियो फॉरवर्ड करते हैं तो ऐसे केसेस में आपके ऊपर सज़ा लग सकती है, आपके ऊपर जुर्माना भी हो सकता है और आपको जेल भी जाना पड़ सकता है। तो सतर्क हो जाएं आप भी और अपने आसपास के लोगों को भी सतर्क कर दें। आपका इस कानून पर क्या कहना है और आप किन और मुद्दों पर वीडियोस चाहते हैं, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं। धन्यवाद।